तो hi guys welcome to another fresh video. अभी हमारे पास जो है tata punch का नया अपडेटेड एक और वेरिएंट है। भाई ये वेरिएंट जो है व्हाइट कलर में है और इस वेरिएंट का नाम है प्योर ऑप्शनल वेरिएंट। इसके पहले ये वेरिएंट tata punch के लाइनअप में कहीं भी नहीं था, ये द ऑल न्यू वेरिएंट है और आज हमारे पास ये वेरिएंट जो है काफी सुंदर सा एक व्हाइट कलर में है। तो चलिए देर ना करते हुए करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। मैं हूं देव और आप देख रहे हो एवरीथिंग एल्स। अब जैसे ये गाड़ी प्योर ऑप्शनल वेरिएंट है तो मतलब ये बेस वेरिएंट के ऊपर बेस्ड है, इसके नीचे का वेरिएंट है उसका नाम है प्योर और ये है प्योर ऑप्शनल वेरिएंट। तो ये ऑप्शनल वेरिएंट में आपको क्या-क्या चीजें ऑप्शनल मिल रहा है उसके बारे में बात करेंगे, पर पहले क्या-क्या आ रहा है इस गाड़ी में, मतलब अगर आप प्योर लेते हो तो क्या मिलने वाला है उसके बारे में भी बात कर लेंगे इसी वीडियो में। तो स्टार्टिंग बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको जो है हैलोजन बल्ब दिया गया है, मतलब पायलट लैंप दिया गया है। यहाँ पे आपको इंडिकेटर देखने को मिलेगा। नीचे बात करें यहाँ पे आपको जो है halogen based high beam low beam यहीं से काम करेगा। और उसके नीचे देखेंगे भाई फॉग लैंप का प्रोविजन है पर फॉग लैंप नहीं दिया गया है। और अगर आप जो है यहाँ पे मतलब ये पार्ट पे अगर आप जो है क्रोम ढूंढ रहे हो भाई वो भी इस वेरिएंट में आपको नहीं मिलेगा। हाँ आप चाहे तो एक्सेसरीज में ये हर एक चीज जो मैंने बताया आप चेंज करके इसको आप ऐड कर पाओगे, वो ऑप्शन आपको बिल्कुल मिल जाएगा, पर फैक्ट्री फिटेड जो है वो सब चीजें आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब बम्पर का ये बात हो रहा है, देखिए ये जो लोअर हाफ है ये आपको प्लास्टिक ब्लैक में देखने को मिलेगा और ऊपर का ये हिस्सा आपको जो है व्हाइट कलर में और बाकी गाड़ी भी जो है व्हाइट कलर में ही दिया गया है। पंच का ये एक खासियत है, बम्पर जो है थोड़ा सा ऐसे ही डिजाइन किया गया है कि नीचे का ये हिस्सा जो है आपको प्लास्टिक ब्लैक में आने वाला है, बाकी जो बम्पर है वो आपको बॉडी कलर में देखने को मिल जाएगा। आ जाइए इस तरफ से मैं दिखा दूं और क्या है। तो यहाँ पे आपको जो है क्लैडिंग भी जो है देखने को मिल जाएगा, प्रॉपर पूरा गाड़ी पे रन कर रहा है। और व्हील का बात करें तो यहाँ पे हमें जो है पंद्रह इंच का व्हील दिया गया है, पर अच्छा बात है कि ये जो व्हील कैप है ये ब्लैक कलर का है और अंदर का स्टील व्हील वो भी आपको ब्लैक कलर का देखने को मिलेगा। तो कुल मिला के दूर से देखेंगे तो देखने में ये जो है थोड़ा बहुत आपको एलॉय व्हील जैसा लुक देगा, पर हाँ जैसे ही गाड़ी रुक जाएगा कोई पास आ जाएगा उनको पता चल जाएगा भाई ये जो है व्हील कवर दिया गया है, व्हील कैप नहीं व्हील कवर है ये, और सही टर्म पे। और बात करें मिरर को लेकर तो यहाँ पे जो है आपको एक मिरर दिया गया है जिसके ऊपर जो है प्लास्टिक ब्लैक आ रहा है और इंडिकेटर जो भाई इंटीग्रेटेड किया गया है, अच्छा चीज है, कहीं और चिपकाया नहीं गया, सही जगह पे इसको डाला गया है। और बात करें रूफ रेल जो है भाई वो मिसिंग चीज है, वो नहीं आएगा। हैंडल का बात करें तो ये आपको जो है प्लास्टिक ब्लैक में आने वाला है, यहाँ पे पियानो ब्लैक का भी इस्तेमाल नहीं हुआ क्योंकि भाई ये बेस वेरिएंट है। और अगर हम बात करें रियर व्हील का तो यहाँ पे आपको जो है डम ब्रेक देखने को मिलेगा, डिस्क ब्रेक नहीं आएगा। अब बात करते करते आ गए हम रियर सेक्शन में, तो रेयर सेक्शन कैसा है उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो आपको जो है रियर लाइट यूनिट जो है भाई ये प्रॉपर सेम है। अगर आप टॉप वेरिएंट पे जाओगे तो भी आपको ऐसा लुक आएगा, पर हाँ इंटरनल कंपोनेंट चेंज किया गया है। यहाँ पे जो है आपको कोई भी एलईडी का इस्तेमाल नहीं है, यहाँ पे आपको हैलोजन ब्रेक लाइट और इंडिकेटर देखने को मिलेगा। अब रिवर्सिंग लाइट मैंने नहीं कहा, रीजन है भाई वो यहाँ पे दिया गया है, भाई रिवर्सिंग लाइट आपको नीचे यहाँ पे दिया गया है, दो पार्किंग सेंसर के साथ और टाटा का जो नया लोगो है वो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। पर हाँ कैमरा जो है वो आपको नहीं आएगा, पर पंच जो है फिर धांसू अक्षर के साथ जो है लिखा गया भाई दूर से देखने से पता चलेगा भाई ये पंच जा रहा है, tata punch. और बात करें यहाँ पे आप देखोगे वॉश एंड वाइपर भाई नहीं आएगा, डीफ्रॉगर नहीं आएगा, पर हाँ हाई माउंटेड स्टॉप लैंप वो आपको जरूर मिल जाएगा। पर ऊपर अगर जो है आप कोई भी प्रकार का एंटेना ढूंढ रहे हो, चाहे वो एंटेना हो सीधा डंडा वाला या फिर शार्क फिन एंटेना, दोनों के दोनों आपको नहीं मिलेगा। और इसका रीजन है इंटीरियर पे जब जाएंगे तब बता देंगे आपको। फिलहाल पीछे के हिस्से में और कुछ, हाँ आ जाइए पास, एक ईस्टर एग है वो भी दिखा देते हैं। जैसे ये पंच है आपको यहाँ पे राइनो का ताकत दिया गया है गाड़ी में, तो उसका लोगो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब जो है बूट का जो स्पेस है उसके बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो आपको जो है कुछ 333 लीटर का जो है बूट स्पेस दिया गया है। यहाँ पे जो जितना जगह है पांच लोगों का लगेज आप आराम से ले पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। पर हाँ यहाँ पे कोई भी लाइट ही नहीं है तो मतलब अंधेरे में आपको कोई सामान डालना हो या फिर निकलना थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है आपको। और अगर बात करें स्पेयर व्हील का तो नीचे जो है भाई पंद्रह इंच का ही व्हील है। अब बाहर का व्हील पंद्रह है तो ये है चौदह इंच का तो नहीं हो पाएगा, तो पर ये पंद्रह इंच का ही दिया गया है, बाहर का व्हील पंद्रह इंच, यहाँ भी आपको पंद्रह इंच का ही देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे तो कहानी जितना था सब मैंने बता दिया, जो पार्ट रह गया वो है सीट को लेके। तो आ जाइए सीट में कितना कंफर्ट है उसके बारे में ही बात करेंगे। दरवाजा जैसे आपको पता ही है भाई 90 डिग्री ओपन होता है। अगर आपके घर में प्रोटेक्टर है तो उसको भी लेके आ जाओ, उससे भी आप मेजर करोगे 90 डिग्री ही होने वाला है। और बात करें सीट को लेके तो यहाँ पे देख सकते हो ना आपको प्रॉपर फैब्रिक बेस्ड सीट आने वाला है, फैब्रिक बेस्ड जो है सीट मिल जाएगा। अब एक चीज है, आप जो इसका टॉप वेरिएंट भी लोगे तो भी आपको फैब्रिक बेस ही आने वाला है, लेदर का कोई भी इस्तेमाल ही नहीं है पंच में। और यहाँ पे आपको जो है डुअल टोन देखने को मिलेगा, अच्छा चीज लग रहा है। और यहाँ पे आपको जो है पावर विंडो का बटन दिया गया है। रीजन है कि ये जो है प्योर ऑप्शनल वेरिएंट है और प्योर ऑप्शनल में ये एक एडिशन है प्योर के ऊपर, आपको यहाँ पे जो है ये चीज देखने को मिल जाएगा। अगर हम बैठे अंदर तो स्पेस भी काफी अच्छा है, स्पेस लेके कभी भी दिक्कत नहीं था पंच में, वो आज भी नहीं है। स्पेस आपको काफी अच्छा आने वाला है, हेडरूम भी आपको काफी अच्छा मिल जाएगा। और अगर हम बात करें लेग रूम का तो वो भी काफी अच्छा है। तीन लोग थोड़ा सा टाइट रहेगा, दो एडल्ट और एक बच्चा तो काफी आराम से बैठ ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा उनको। और अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देखो आपको जो है एडजस्टेबल नहीं भाई, फिक्स्ड हेडरेस्ट दिया गया है, कोई भी आर्म रेस्ट नहीं आएगा। थ्री पॉइंट सीट बेल्ट सिर्फ दो लोगों के लिए दिया गया है, थर्ड में जो पैसेंजर है उनके लिए एक लैप बेल्ट ही आपको मिलने वाला है। तो पीछे का कहानी जो है कुछ ऐसा है जो मैंने बताया आपको। अभी जो है चलेंगे ड्राइवर साइड पे, वो भाई ये बहुत ज्यादा टाइट है तो चलते हैं ड्राइवर साइड पे, दिखाते हैं वहां पे चीजें कैसा है। अब यहाँ पे तो आपको कोई रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलने वाला है, मैंने पहले ही बता दिया था भाई प्लास्टिक है तो भाई नहीं, वो चीज जो है नहीं दिया जाएगा। दरवाजा ये भी जो है भाई 90 डिग्री ही ओपन होने वाला है, हर डोर जो है 90 डिग्री ओपन होगा। और चाबी का बात करें तो आप देखो आपको जो है कुछ ऐसा एक चाबी जहां पे तीन बटन दिया गया है, लॉक अनलॉक और जो है फाइंड माई व्हीकल का। और साथ में जो है गाड़ी जो है आपको ये चाबी से स्टार्ट या ऑफ करना है और दूसरा चाबी जो है भाई एकदम प्लेन सिंपल चाबी दिया गया है ऐसा। तो चाबी को जो है यहाँ पे डालना है और अच्छा चीज़ है क्या है पता है, आ जाइए। तो ये जो चाबी का रिंग है इसमें एक इल्यूमिनेशन है, तो अंधेरे में भी आपको इसको डालने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। बहुत लोगों को चाबी घुमाने में ही दिक्कत हो जाता है, पर ऐसा कोई कहानी नहीं होगा इसमें। यहाँ पे जो आपको फैब्रिक बेस सीट आएगा, पर हाँ हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा देखने में। अब जो है इंटीरियर पे बैठेंगे तो आ, काफ़ी कंफर्टेबल लग रहा है मुझे, मतलब बेस वेरिएंट होने के बावजूद भी ये एक फोम जो है इसका वो काफ़ी अच्छा है। पर हाँ एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा, ये जो मटेरियल इस्तेमाल किया गया है ना फैब्रिक वाला, ये थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग सकता है आपको। आप जो है इसके ऊपर एक अच्छा सा कवर डाल लीजिए तो आपको काफ़ी अच्छा लगने वाला है। ये धूल मिट्टी जो है बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करने वाला है, आपको एक किरकिरा वाला फीलिंग देगा। तो इसको जितना जल्दी हो सके चेंज कर लीजिए, अच्छा लगेगा। फिलहाल जो है स्टीयरिंग का एडजस्टमेंट का बात करें तो यहाँ पे आपको टिल्ट देखने को मिलेगा, पर टेलीस्कोपिक भाई वो नहीं आएगा। और अगर हम बात करें बटन को लेकर तो भाई यहाँ पे सिर्फ आपको दो ही बटन देखने को मिलेगा, एक है इको का, दूसरा है ऑटो स्टार्ट स्टॉप का। छोटा सा एक स्पेस है, चाहे तो कुछ छुपा के रख सकते हो, पर मुझे नहीं पता आप क्या छुपाओगे। अब हाँ दरवाजा का जो हैंडल है मैंने वो नहीं दिखाया आपको। यहाँ पे भी आपको जो है डुअल टोन देखने को मिलेगा। चारों पावर विंडो का बटन, आउटसाइड रेव्यू मिरर को इलेक्ट्रॉनिकली आप एडजस्ट कर पाओगे, फोल्ड नहीं कर पाओगे। याद रखना फोल्ड नहीं होगा, पर एडजस्ट जो है वो हो जाएगा। लाइट का स्टॉक इस तरफ दिया गया है, वॉश एंड वाइपर का इस तरफ दिया गया है। यहाँ पे आपको कोई भी लेदर रैप नहीं है और कोई भी बटन भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। रीजन है भाई यहाँ पे आप देखो आपको मैजिक की तरह गायब कर दिया गया है म्यूजिक सिस्टम, जो आपको देखने को ही जो है नहीं मिलने वाला है। पर आपको मिलेगा क्या, वो है यहाँ पे एक एसी और नीचे काफी अच्छा एक स्पेस, फाइव स्पीड का गियर बॉक्स यहाँ पे दिया गया है। बात करें तो दो कप होल्डर यहाँ पे और आपको एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिल जाएगा। आर्मरेस्ट नहीं आएगा, टॉप एंड वेरिएंट में इसका जरूर मिल जाएगा, पर इस वेरिएंट पे नहीं आएगा। हैंड ब्रेक यहाँ पे दिया गया है और ये जो मिरर है भाई इसमें आपको डे नाइट भी देखने को नहीं मिलेगा। लाइट एक येलोइश देखने को मिलेगा और ग्लव बॉक्स जो है काफी बड़ा डिसेंट साइज का है, पर इसमें कोई लाइट ना ही कूलिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। और बात करें तो ये एमआईडी के ऊपर तो देखिए यहाँ पे आपको कुछ ऐसा देखने वाला एक एमआईडी दिया गया है। एक अच्छा चीज़ है कि ये डिजिटल है और एक अच्छा चीज़ है कि आप जो है अगर टॉप वेरिएंट भी लोगे तो भी आपको यही सेम यूनिट देखने को मिलेगा, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है, कोई भी ऑल्टरेशन नहीं है। इंटीरियर पे जितना कुछ था सब तो मैंने आपको चेकआउट करवा दिया। अब जो है इंजन भी दिखाएंगे आपको। पहले जो मैं इंजन ओपन कर लूँ, भाई इनका जो बटन है ना, मतलब क्लिप है, वो काफी ज्यादा यूनिक जगह पे, आपको थोड़ा सा टाइम लगने वाला है। फिलहाल जो इंजन के बारे में बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे हमें जो इंजन दिया गया है भाई, ये जो है टाटा का सीरीज में एक टायर्ड एंड टेस्टेड इंजन है। 1.2 लीटर का टर्बो चार्ज इंजन नहीं है, काश में बोल पाता, पर ये नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन है। थ्री सिलेंडर यहाँ पे दिया गया है और ऊपर के हिस्से में देखेंगे प्रॉपर इंसुलेशन भी आपको देखने को मिल जाएगा। पावर फिगर का बात करें तो ये इंजन जो है 83 बीएचपी का पावर और 114 न्यूटन मीटर टॉर्क आने वाला है। इसके साथ आपको फाइव स्पीड का एक मैनुअल और अगर आप चाहते हो एमटी तो वो भी आपको मिल जाएगा। प्राइस का बात करें तो ये वेरिएंट जो हमारे पास आज है, जो है प्योर का ऑप्शनल वेरिएंट, इसका एक शोरूम प्राइस है छह लाख सत्तर हजार रुपए। ये है प्योर ऑप्शनल वेरिएंट। और अगर हम बात करें बेस वेरिएंट का तो उसका प्राइस है छह लाख तेरह हजार रुपए। तो कुछ सत्तर, सत्तर, सत्तर नहीं, कुछ fifty seven, fifty eight thousand का डिफरेंस है दोनों वेरिएंट में। अब क्या आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है ये प्राइस देने के बाद, तो चलिए जल्दी से वो चीज़ भी गिना देंगे आपको। पहला चीज़ आपको जो है यहाँ पे आपको एक व्हील कैप देखने को मिलेगा, जो चीज़ आपको प्योर में देखने को नहीं मिलेगा। तो ये व्हील कैप जो है नंबर वन चेंज है। सेकंड चेंज जो है आपको ये जो मिरर है आउटसाइड ड्राइवर मिरर, उसको आप इलेक्ट्रॉनिकल एडजस्ट कर पाओगे, ये आपका चेंज नंबर टू है। चेंज नंबर थ्री आपका जो है वो है आपका जो चाबी है गाड़ी का, उसी में आपको सेंट्रल लॉकिंग दिया जा रहा है। और नंबर फोर जो है वो जो आपको चारों विंडो में आपको पावर विंडो मिल जाएगा। तो ये काफी अच्छा एक कन्वीनियंट फीचर है। तो, तो फिफ्टी सेवन, सिक्सटी थाउजेंड के आसपास दे के क्या आपको ये सारा फीचर लेना चाहिए? अब देखिए लेने पे बात होता है कि अगर आप इतना प्राइस दे रहे हो और आप जो है ये गाड़ी ले रहे हो तो सबसे बड़ा जो चीज़ मिसिंग रहेगा छः लाख सत्तर हज़ार देने के बाद भी, वो है एक म्यूजिक सिस्टम। तो उसके लिए आपको और कुछ पैसा खर्च करना है, तो इससे बेहतर है मैं कहूँगा कि आप जो है इसका बेस वेरिएंट मतलब प्योर ले लो छः लाख तेरह हज़ार पे। बाकी जो ये fifty seven thousand sixty thousand हो रहा है वो अगर आप गाड़ी पे डालोगे आपको जो है बहुत सारा चीज़ें एक्स्ट्रा आप इसमें लगा पाओगे इसी प्राइस पे। तो मेरे हिसाब से इसको लेने के जगह पे आप इसका नीचे का वेरिएंट मतलब प्योर वेरिएंट लीजिए, वो बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। ये मेरे हिसाब से वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट नहीं है, आप इसको कंप्लीटली अवॉइड करो, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आप इसका नीचे का वेरिएंट लो, जितना पैसा इसमें है उस पैसे को आप डालो, आपको अच्छा क्वालिटी का चीज़ मिल जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में जितना था उतना बता दिया आपको गाड़ी के बारे में, जो डिटेल्स है सब शेयर कर दिया, कुछ भी छूटा नहीं है। फिर भी आपका मन में कोई भी सवाल रह गया इस गाड़ी को लेकर, नीचे कमेंट है, पूछ लीजिए, मैं जरूर जवाब दे दूंगा। मिलेंगे आपके साथ एक और नया वीडियो में, तब तक अगर गाड़ी चला रहे तो सीट बेल्ट जरूर लगाइए, बाइक चला रहे तो हेलमेट जरूर पहनिए, सेफ रहिए। Thank you.